Hello everyone, welcome to my channel और मैं किरण आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल Kiran Ke Vlogs में। फ्रेंड्स, कौन नहीं चाहता है कि उसकी जो स्किन है वो पूरी तरह से बेदाग रहे और वो नेचुरल ग्लो करती रहे और किसी भी तरह के दाग धब्बे या फिर acne की प्रॉब्लम उसके फेस पे ना हो, ये हर कोई चाहता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे कुछ स्टेप्स लेकर आई हूँ जो कि आप डेली इसे यूज करके अपनी स्किन को नेचुरल ग्लो दे सकते हैं और फिर चाहे आप कोई भी मेकअप करें वो बहुत ही अच्छी तरह से आपके स्किन पे सूट भी करेगा और आपकी स्किन बन जाएगी brightening and acne free. Friends, एक टाइम था कि मेरे स्किन पे भी ना बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हुआ करते थे, तो ये सारे स्टेप्स ही मैंने अपने लाइफ स्टाइल में डेली रूटीन में शामिल कर लिया और जैसा कि आप देख रहे हैं कि रिजल्ट आपके सामने है। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, तो प्लीज़ आज की इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन भी बिल्कुल नेचुरल ग्लो करे। तो चलिए बिल्कुल लेट ना करते हुए मैं आज की वीडियो स्टार्ट करती हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टा आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। तो चलिए बिल्कुल लेट ना करते हुए मैं आज की वीडियो स्टार्ट करती हूँ।
सबसे पहले एक कटोरी में गाय का कच्चा दूध ले लेना है और इसे फ्रिज में रख देना है ठंडा होने के लिए। करीब आधे घंटे के बाद जो हमारा दूध है ये ठंडा हो जाएगा, तो उसके बाद हमें इसे फ्रिज से निकाल लेना है और उसके बाद ही अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो फेस पे अप्लाई करने के लिए आप एक कॉटन बॉल का इस्तेमाल कीजिए। इसे मैंने अच्छी तरह से कच्चे दूध में डिप कर दिया है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसे हमें अपने फेस पे पूरी तरह से अप्लाई करना है। फ्रेंड्स, जो कच्चा दूध होता है ये एक क्लींजिंग मिल्क का काम करता है जो हमारी स्किन को ब्राइट करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है।
इसे हमें छोड़ देना है 10 मिनट के लिए सूखने के लिए और उसके बाद फेस वॉश कर लेना है एक नॉर्मल पानी से और उसके बाद हमें एक साफ़ टॉवल से अच्छी तरह से अपने फेस को ड्राई करना है और उसके बाद हमें अप्लाई करना है एलोवेरा जेल। फ्रेंड्स, आप कोई भी एलोवेरा जेल यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास एलोवेरा का प्लांट है तो आप फ्रेश एलोवेरा ही इस्तेमाल करें। मेरे पास नहीं है इसलिए मैं पतंजलि का एलोवेरा जेल ही यूज किया करती हूँ। तो इसे मैंने थोड़ा सा ले लिया है और इसे अपने फेस पे अच्छी तरह से हमें अप्लाई करना है और उसके बाद हल्के हाथों से मसाज करना है जब तक कि ये पूरी तरह से हमारे स्किन में ऑब्जॉर्ब ना हो जाए, यानी कि सूख ना जाए।
और उसके बाद करीब 10 मिनट के बाद हमें फिर से अपने फेस को एक नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। और फ्रेंड्स, जो एलोवेरा जेल है ना, ये हमारे फेस को ग्लो करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार साबित होता है और हमारे फेस पे किसी भी तरह के acne वगैरह जो होते हैं उसे भी ये दूर करता है और ये हर तरह के स्किन की प्रॉब्लम को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है फ्रेंड्स। और इसे 10 मिनट के बाद हमें फिर से पानी से धो लेना है। और उसके बाद मैंने ये यहाँ पे होममेड फेस पैक लगा लिया है, एक नॉर्मल गुलाब जल और बस बेसन का ये फेस पैक है फ्रेंड्स। इसे हमें लगा के रखना है 20 मिनट तक और उसके बाद अपने फेस को धो लेना है। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि फर्स्ट टाइम में ही कितना अच्छा रिजल्ट है इसका।
फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye, take care.